Hello and welcome. तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एक्स्ट्रा क्रिस्पी प्याज की पकौड़ियाँ। ये बारिश के मौसम से लेके हर ही मौसम में सबकी पसंदीदा होती है। ये प्लेन या चटनी के साथ या सॉस के साथ भी बहुत ज़्यादा सबको पसंद आती हैं। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम थ्री मीडियम साइज़ अनियंस ले लेंगे, इन्हें हम चॉप कर लेंगे और चॉप करने के बाद इन्हें अच्छे से वॉश करके स्ट्रेनर में रख देंगे। अब हम अपना बैटर रेडी करेंगे। उसके लिए मैंने एक बोल लिया है, उसमें मैं बेसन ले रही हूँ। मैं टू एंड हाफ स्कूप बेसन ले रही हूँ। ये नॉर्मल Gram flour मैं यूज़ कर रही हूँ। अब हम अपने बैटर में कुछ मसाले ऐड ऑन करेंगे। जैसे मैंने पिसा लाल मिर्च लिया है one tablespoon, one tablespoon नमक है, वन टीस्पून ज़ीरा है, कुटा लाल मिर्च है वन टीस्पून और थोड़ा सा चॉप्ड हरा धनिया एंड चॉप्ड Green chillies और हाफ स्कूप कॉर्न स्टार्च जो कि हमारी प्याज की पकौड़ियों को बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प देने वाला है, और हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर। इसको पहले हम अच्छे से ड्राई मिक्स कर लेंगे। ड्राई मिक्स करने के बाद इसमें हम पानी ऐड ऑन करेंगे। पहले हम थोड़ा थिक पेस्ट बनाएंगे ताकि जो भी लम्प्स हों वो सारे रिमूव हो जाएं। वो रिमूव होने के बाद इसमें हम अच्छे से पानी ऐड ऑन करेंगे और फिर अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे एंड एक फ्लोई बैटर रेडी करेंगे। कुछ इस तरीके से हमारा फ्लोई बैटर लगेगा। मैं दिखाती हूँ आपको। बैटर ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे। मीनवाइल हम अपना ऑयल हीट करेंगे। इसको हम हाई फ्लेम पे रखेंगे स्टार्टिंग में। जब हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम अपनी प्याज मिक्स कर लेंगे अपने बैटर में। अब हम अपनी प्याज की पकौड़ियाँ फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक के हम इन्हें फ्राई करेंगे। उसके बाद हम ऑयल से इन्हें सेपरेट कर लेंगे। तो हमारी क्रिस्पी प्याज की पकौड़ियाँ माशाल्लाह से बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं एंड कुछ ऐसी लग रही हैं। तो हमारी टेस्टी एंड एक्स्ट्रा क्रिस्पी पकौड़ियाँ बनकर रेडी हो चुकी हैं। ये बहुत ही ईजी एंड क्विक रेसिपी है, आप भी ये ज़रूर ट्राई करें। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। Thank you so much for watching till the end.